दोस्तों आज कल आप बागेश्वर धाम सरकार की काफी चर्चा सुन रहे होंगे। यहाँ धाम अपने चमतकार के लिए काफी प्रसिद्ध है। यहाँ के महाराज जी जिनका नाम पंडित धीरेंद्र कृष्णा शास्त्री जो की किसी के भी मन की बात को बताने के लिए प्र आपने हमें सब्सक्राइब या फॉलो नहीं किया तो वो भी जरूर करे। अब मैं आपको बताती हूँ कि बागेश्वर धाम सरकार रेल से कैसे पहुँचे। दोस्तों भारतिय रेल हर जिले में चलती है। आप बागेश्वर धाम देश के किसी कोने से पहुँच सकते हैं और यहां आकर अपनी मनोकामना पूर्ण कर सकते हैं। बागेश्वर धाम भारत के मध्यप्रदेश में इस्थीत हैं। सबसे पहले आपको आपके शहर या गाव से रेल पकड़नी है और आपको मध्यप्रदेश के खजुराहो या छतरपूर रेलवे स्टेशन पर उतरना ह यहां दोनों स्टेशन पास ही में है पहला खजुराहो रेलवे स्टेशन और दूसरा छतरपूर रेलवे स्टेशन। पहले मैं आपको बताती हूँ कि खजुराहो रेलवे स्टेशन से बागेश्वर धाम सरकार कैसे पहुँचे। पहला खजुराहो रेलवे स्टेशन आपको बमीठा तक टेम्पो मिल जाएंगे या आप अपना टैक्सी भी कर सकते हो फिर बमीठा से आपको टेम्पो बदलना पड़ेगा या वहां से बस भी पकड़ सकते हैं वहां से आपको गड़ा गाव पुतरना है। गड़ा गाव से बागेश्वर धाम सरकार पाच किलोमीटर अंदर है गड़ा गाव से भी आपको बागेश्वर धाम के लिए टेम्पो मिल जाएंगे। बस स्टेंड है, तो आप वहां जाकर बस भी पकड़ सकते हैं, किन्तु ये सभी बसे पन्ना, खज्राओं, बमीठा जाती है, रास्ते में गड़ा गाव पड़ता है, वहां आपको उतरना है. वहां से बागेश्वर धाम पाँच किलोमीटर अंदर है, वहां से भी आपको बागेश्वर धाम के लिए टेंपो मिल जाएंगे. दिल्ली से बागेश्वर धाम सरकार कैसे पहुँचे? अगर आप देश की राजधानी दिल्ली से बागेश्वर धाम जाना चाहते हैं, तो आपको रेल यात्रा सबसे अच्छी रहेगी राजधानी दिल्ली के नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से इस नाम की रेल मिलेगी जो आपको खजुराहो रेलवे स्टेशन छोड़ देगी छतरपुर रेलवे स्टेशन भी खजुराहो रेलवे स्टेशन से पहले पड़ता है आप किसी भी railway station पर उतर सकते हैं, तो इस तरह से आप दिल्ली से बागेशवर धाम सरकार पहुँच सकते हैं. बागेशवर धाम सरकार हवाई जहाज से कैसे पहुँचे? अगर आप बागेशवर धाम हवाई जहाज से आने की सोच रहे हैं तो आपको अपने शहर से खजुराहो एयरपोर्ट के लिए फ्लाइट लेनी है बागेशवर धाम के आसपास यही एक मात्र एयरपोर्ट है खजुराहो एरपोर्ट से आपको च्छतरपुर आना पड़ेगा इसके लिए आप बस या टैक्सी का प्रयोग कर सकते हैं च्छतरपुर से आपको गड़ा गाव उतरना है और वहां से बागेश्वर धाम 5 किलो मीटर है वहां से आप तेम्पो या टैक्सी कर सकते हो दोस्तों मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको इन चमतकारों पर विश्वास है या नहीं यदि आपको आज का यह विडियो पसंद आया हो तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ और सोशल मीडिया साइट पर जरूर शेर करे प्लीज हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करे और फेस्बुक पर फॉलो भी करे और विडियो को लाइक भी करे और प्लीज हमें बताए कि आप किस शहर और देश से हैं कमेंट करके जरूर बताए